नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की बेलोल एकसल टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, बेलोल एकसल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए? और बेलोल एकसल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? और यहां भी डिसकस करेंगे कि बेलोल एक्सल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। बेलोल एक्सल एक ब्रैंड नेम है। बेलोल एक्सल टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मेटोप्रोलोल होता है। बेलोल एक्सल टैबलेट 25 mg व पचास mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। बेलोल एक्सल टैबलेट एक बीटा ब्लॉकर ड्रग क्लास की दवा है। बीटा ब्लॉकर दवाईयां दिल की धड़कन को धीमा करती है। और शरीर में ब्लड वेसल्स को रिलेक्स करके ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ावा देती है। और ब्लड प्रेशर को कम करती है। बेलोल एक्सल टैबलेट का उप्योग हाईपरटेंशन होने पर यानि ब्लड प्रेशर अधिक होने पर माइग्रेन के सिरदर्ध को रोकने के लिए और एंजाइना को रोकने के लिए भी बेलोल एकसल टैबलेट का उप्योग किया जाता है एंजाइना होने पर रिदय तक बलड का सर्कुलेशन कम हो जाता है जिसकी वजह से छाती में दर्ध होने लग जाता है जिन व्यक्तियों को दिल का दौरा पढ़ चुका है। उन व्यक्तियों में दोबारा दिल का दौरा पढ़ने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्तर बेलोल एकसल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। इसके अलावा दिल की धड़कन अनियमित होने पर भी बेलोल एकस रहने की वजह से किड्नी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है। और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में बेलोल एकसल टैबलेट की वज़़ से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लंबे समय तक बेलोल एकसल टैबलेट को लेने से पुरुषों में एरेक्टाइल डिस्फंक्शन भी हो सकता है. एरेक्टाइल डिस्फंक्शन यानि पुरुषों का सेक्स के लिए तयार न हो पाना. अब हम डिस्कस करेंगे की बेलोल एकसल टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है. बेलोल एकसल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर बेलोल एकसल 25 एमजी टैबलेट या बेलोल एकसल 50 एमजी टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सला देते हैं. बेलोल एकसल टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रेक्मेंडेड होता है. बेलोल एकसल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है. इसलिए आपको बेलोल एकसल आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे की बेलोल एकसल टैबलेट को लेते समय क्या-क या सावधानिया रखनी चाहिए. ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा कम होने पर, लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, अस्थमा होने पर, दिल की धड़कन बहुत कम होने पर और गंभीर हार्ट फेलियर होने पर आधी कंडिशन्स में बेलोल एकसल टैबले बेलोल एकसल टैबलेट के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए. स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए. और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए. इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपक शराप का सेवन नहीं करना चाहिए. और बेलोल एकसल टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए. और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है. क्योंकि बेलोल एकसल टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों की मानसिक सतरकता प्रभावित हो सकती है। बेलोल एक्सल टैबलेट को डॉक्तर की सला के बिना लेना बंद नहीं करना चाहिए। क्योंकि डॉक्तर की सलाह के बिना बेलोल एक्सल टैबलेट को बंद करने से दिल से संबंधित समस्याए गंभीर होने का या दिल का दौरा पढ़ने का जोखिम अधिक हो जाता है। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं के लिए बेलोल एक्सल टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को बेलोल एक्सल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं। और बेलोल एक्सल टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है। लेकिन इसकी वज़ा से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को बेलोल एक्सल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बेलोल एक्सल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।